दोस्तों, अपने आसपास के माहौल के अनुसार खुद को ढाल लेना ही जीवन जीने की सबसे बड़ी कला है। हालांकि ज़्यादातर जानवर वहीं पाए जाते हैं जहां सबसे बेहतर संसाधन उपलब्ध हो और जीवन जीना आसान हो, किंतु कुछ जानवरों ने सबसे खतरनाक और दुर्लभ इलाकों को भी अपने निवास स्थान के लिए चुना और इन खतरनाक इलाकों में जीने के लिए खुद को अनुकूल कर लिया है। तो चलिए आज के वीडियो में एक ऐसे ही जानवर से मुलाकात करते हैं। शुष्क रेगिस्तान और फिसलती चट्टानें जीने के हिसाब से किसी भी तरह से अच्छी नहीं मानी जा सकती, बल्कि स्थान तो जीवन से दूर भागता प्रतीत होता है, लेकिन इन कठोर हालातों में भी जीवन पल रहा है। इन चट्टानों का प्रतिनिधित्व कुछ ऐसे जीव कर रहे हैं जिनकी छलांगों के ठोकर चट्टानों को भी बोना साबित कर देती है। इसे देखिए, इस जानवर का जीवन इसके द्वारा बनाए गए संतुलन पर ही टिका हुआ है। इतनी मुश्किल परिस्थितियों में भी संतुलन बनाते हुए ये अद्भुत जीव एक दूसरे के साथ खतरनाक लड़ाइयाँ भी लड़ते हैं। ये जानवर एंगुलेट्स प्रजाति से संबंधित है। इस प्रजाति में कई प्रकार की भेड़ बकरियों सहित अनेकों घास चरने वाले जानवर शामिल किए जाते हैं। हालांकि सभी एंगुलेट्स इतने साहसी नहीं होते जो इन दुर्गम हालातों में जी सके, लेकिन Nubian ibex नाम से पहचाने जाने वाली इस पहाड़ी बकरी का निवास स्थान यही चट्टाने हैं। अपने अन्य रिश्तेदारों की तुलना में यह पहाड़ी बकरी थोड़ा छोटा आकार जरूर रखती है, किंतु इसकी छलांगें छोटी नहीं है। ये बकरी उत्तरी पूर्वी अफ्रीका के सूखे रेगिस्तानी इलाकों के पहाड़ी क्षेत्र में रहती है। यहाँ बारिश ना के बराबर ही होती है, किंतु इस बकरी को अधिक पानी की आवश्यकता पड़ती भी नहीं। ये बड़ी मुश्किल से सप्ताह में एक या दो बार ही पानी पीती है। Nubian ibex को यदि आप नज़दीक से देखोगे तो इसका चेहरा भी किसी चट्टान के समान ही कठोर लगता है। शायद इन चट्टानों का असर इस बकरी पर भी हो गया है। दो चट्टानों के बीच में इसे देख पाना काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि इसने अपना रंग रूप चट्टानों जैसा ही बना लिया है। नर का वजन 60 किलोग्राम तक हो जाता है और इसके पास करीब 4 फीट लंबा शरीर होता है। नरों की तुलना में मादाएं आश्चर्यजनक रूप से छोटा आकार रखती हैं। मादाएं मुश्किल से वजन और आकार के मामले में किसी नर की तुलना में आधी ही हो पाती हैं। नर बकरी के सींग भी बहुत मजबूत और लंबे रहते हैं। इनके सींग 3 फीट तक लंबे हो जाते हैं, जिनका एक बार किसी भी जानवर को घातक चोट पहुंचाने के लिए काफ़ी है। वहीं मादाओं के सींग थोड़े पतले और करीब 1 फीट ही लंबे हो पाते हैं। ऐसे स्थानों पर जहां खड़ा रहना भी संभव नहीं लगता, उन स्थानों पर यह बकरी न सिर्फ चलती है बल्कि करीब 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ भी सकती है। हालांकि खड़ी चट्टानों पर चलते समय यह बकरी धीमी गति और सावधानी से ही आगे बढ़ती है, क्योंकि एक गलत कदम इन्हें सैकड़ों फीट की गहराई में गिरा देगा। किंतु पत्थर फिसलते रहते हैं और बकरी अपना संतुलन बनाती रहती है। इस बेहतरीन संतुलन का राज छुपा है इनके खुरों में। दो हिस्सों में बटे इस बकरी के खुर चट्टानों को ठीक उसी प्रकार से पकड़ लेते हैं जिस प्रकार से बंदर किसी पेड़ की टहनी को अपनी उंगलियों से पकड़ता है। साथ ही इन खुरों पर एक नरम और लचीली अतिरिक्त परत होती है। ये परत ठीक उसी रबर या चमड़े के समान होती है जिसका इस्तेमाल हमारी गाड़ियों के ब्रेक्स में होता है। इस परत के कारण बकरियों के खुर पत्थरों पर किसी भी सूरत में फिसलते नहीं हैं, बल्कि इनके खुर चट्टानों पर चिपक से जाते हैं। इन सबके अलावा बिजली सी तेज गति भी इस बकरी के बहुत काम आती है।
जैसे ही इसे फिसलन महसूस होती है तो क्षण भर में ही अपनी दिशा बदलती हुई शानदार छलांग लगाती है और पहाड़ी को लांघ जाती है। हालांकि ऐसा लगता है कि इतने मुश्किल हालातों में जीवन जीने के कारण इस बकरी को पहाड़ी से नीचे गिरने के अलावा और कोई खतरा नहीं होगा, किंतु ऐसा नहीं है। शिकारी इन पहाड़ों में भी छुपे बैठे हैं जो लगातार इन बकरियों पर निगाह जमाए रखते हैं। ये अरबी भेड़िया है जो ग्रे wolf की एक उप प्रजाति है। हालांकि ग्रे wolf की तुलना में इनका आकार काफ़ी छोटा है। इनका वजन मुश्किल से 20 किलोग्राम ही हो पाता है। ये भेड़िया भी पहाड़ों पर चढ़ने और चलने में महारत हासिल कर चुका है। इनकी सुनने की क्षमता बहुत तेज होती है और इनके कान फिसलते पत्थरों की आवाज़ सुनते ही खड़े हो जाते हैं। ये समझ जाते हैं कि कोई पहाड़ी बकरी आसपास ही है। अरबी भेड़िया बड़े समूह नहीं बनाते। इनके समूह में सदस्यों की संख्या अधिकतम 4 से 5 ही होती है। कई बार तो इन्हें अकेले शिकार करते हुए भी देखा गया है। यहाँ ये भेड़िया कुछ न्यूबियन आइबेक्सों का ही पीछा कर रहा है। यदि इसकी किस्मत अच्छी हुई तो आज इसे भोजन जरूर उपलब्ध होगा। अपनी जान बचाने के लिए इन बकरियों के पास जो सबसे श्रेष्ठ तरीका है वो है और भी अधिक ऊंचाई पर चढ़ जाना, क्योंकि अरबी भेड़िया इन पहाड़ों पर चढ़ने में Nubian ibex जितने माहिर नहीं हो पाए हैं। अधिक ऊंचाई पर जाकर यह बकरी आसानी से अपना जीवन बचा सकती है। यहाँ इस भेड़िए की किस्मत ने साथ नहीं दिया। सभी बकरियां उस ऊंचाई पर पहुंच गई हैं जहां ये नहीं चढ़ सकता, क्योंकि इसके पंजों में Nubian ibex की भांति पहाड़ों से चिपके रहने वाले ब्रेक्स नहीं है। हालांकि ये नीचे मौजूद एक नर की ओर देखता है, किंतु ये नर ताकतवर है और इसके सींग भयंकर। भेड़िया जानता है कि इस बड़े नर पर हमला बिना झुंड की सहायता से करना सरेआम मौत को दावत देने के ही समान है, इसलिए बेचारे यह भूखा भेड़िया यहाँ से लौट जाता है और एक नए स्थान पर जाकर अपने प्रयास पुनः शुरू करता है। यहाँ इस भेड़िए को सफलता मिलने की संभावना बहुत ही अधिक है, क्योंकि यहाँ मौजूद अधिकतर Nubian ibex छोटे बच्चे हैं जिन्हें पहाड़ों की ऊंचाइयों पर चढ़ने का अनुभव काफ़ी कम है। ये तेजी से दौड़कर बकरियों के झुंड में खलबली मचा देता है। जहां सभी बकरियां ऊंचाई की ओर भागती है, वहीं एक छोटा बच्चा घबराकर नीचे की ओर दौड़ लगा देता है। ये अनुभवहीनता इस बच्चे को महंगी पड़ी और ये बच्चा भेड़िए का शिकार बन गया। बच्चे की मां सारा नज़ारा देख रही है, लेकिन भेड़िए से लड़ने का साहस इसके भीतर नहीं है। दोस्तों, ये माना जाता है कि पहाड़ी बकरियों ने इतने ऊंचे स्थानों को रहने के लिए इसलिए चुना ताकि शिकारियों से इनकी जान बची रहे, लेकिन जहां शिकार होता है वहीं शिकारी भी अपना जीवन जीना सीख लेता है। ऐसा नहीं है कि इन ऊंची पहाड़ियों पर Nubian ibex के लिए सिर्फ भेड़िया ही एकमात्र खतरा है। दरअसल ऊंची पहाड़ियों पर वनस्पति बेहद कम उगती है, इसलिए अपना पेट भरने के लिए बकरियों को निचले स्थानों पर भी आना पड़ता है और यहाँ इन बकरियों के इंतजार में ये रेड fox बैठी रहती है। हालांकि रेड fox सिर्फ 5 से 7 किलोग्राम ही भारी होती है, यानी इससे किसी वयस्क बकरी को मार गिराने की उम्मीद तो नहीं की जा सकती, इसलिए सबसे छोटे बच्चों को ही अपना निशाना बनाती है।
वैसे तो Nubian ibex को पानी की आवश्यकता काफ़ी कम पड़ती है, लेकिन कभी कभार तो खुद का गला तर करना ही पड़ेगा और इन पहाड़ियों पर पानी का कोई नामो निशान नहीं है, बल्कि पानी के लिए इन बकरियों को नीचे मौजूद दर्रों की ओर रुख करना होगा। बकरियों के छोटे बच्चे कभी पानी नहीं पीते, इनका काम तो माँ के दूध से ही चल जाता है। इसलिए जब माँ पानी पीने जाती है तो ये बच्चे निचली पहाड़ियों पर अकेले खड़े होकर माँ के लौट आने का इंतजार करते हैं। ये मौका रेड fox के लिए बेहतरीन है। ये पानी पीने गई माँ के अकेले बच्चों को अपना निशाना बनाती है। बच्चे दौड़ते हैं, यदि जान बचानी है तो इन्हें दौड़ना ही होगा। लेकिन अब और भी बड़ी मुसीबत आ खड़ी हुई है। दौड़कर जान बचाते बच्चों के सामने खाई है और पीछे लोमड़ी। लेकिन ये बच्चे Nubian ibex की संतान है। इनका जन्म इन्हीं पहाड़ियों पर रहने के लिए हुआ है। थोड़ी देर ठिठकने के पश्चात बच्चे पहाड़ियों के बीच में मौजूद छोटी चट्टानों पर अपना संतुलन बनाते हुए छलांग लगाना शुरू कर देते हैं। इनका ये संतुलन, ये छलांग देखने लायक है। इस तरह से पहाड़ियों और खाइयों को कूदते हुए पार करने का हुनर लोमड़ी के पास नहीं है। बच्चे कूदते हुए भाग निकले और लोमड़ी खड़ी होकर देखती ही रह गई। लगता है इसे शिकार करने के लिए थोड़ा और इंतजार करना पड़ेगा। Nubian ibex सर्द ऋतु में मिलन करते हैं। मिलन के लिए दो नरों के बीच गंभीर लड़ाइयाँ होती हैं। हर कोई मादा को हासिल करना चाहता है। नरों के बीच होती इस लड़ाई में ये लंबे सींग इनके बहुत काम आते हैं। ये अपने अगले दो पैरों पर खड़े होकर अपने प्रतिद्वंदी पर जोरदार हमला करते हैं। जीते गए नर को न सिर्फ मादा मिलती है, बल्कि इन लड़ाइयों के जरिए जीते गए नर Nubian ibex को इन पहाड़ी बकरियों के सामाजिक ढांचे में भी ऊंचा दर्जा प्राप्त होता है। जो नर सबसे ज्यादा लड़ाइयाँ जीतता है, झुंड की अगुवाई करने का मौका उसे ही मिलता है। हालांकि जंगली भैंसों की तरह Nubian ibex मजबूत सामाजिक ढांचा बनाकर नहीं रहते। ये शिकारी के अपने इलाके में प्रवेश करने पर भी एक दूसरे की मदद करना पसंद नहीं करते। यही कारण है कि इन पहाड़ियों पर शिकारी जानवरों की संख्या पिछले कुछ दशकों के दौरान बढ़ी है और लाखों वर्षों से इन पहाड़ियों पर राज कर रही Nubian ibex की संख्या लगातार घटती जा रही है। आज मात्र 3000 Nubian ibex ही बची हुई हैं और इनकी गिनती प्रतिवर्ष कम हो रही है। वैज्ञानिक अध्ययन बताते हैं कि आने वाले 50 वर्षों में शायद ये बकरियां विलुप्त ही हो जाएंगी। दोस्तों, अक्सर हम विलुप्त होते जानवरों का दोष इंसानों को देते हैं, लेकिन हर स्थान पर ऐसा नहीं है। Nubian ibex जैसे कुछ जानवरों के क्षेत्र में कोई इंसानी हस्तक्षेप नहीं है, फिर भी इनकी घटती संख्या बताती है कि जानवर आज भी प्राकृतिक तौर पर भी विलुप्त हो रहे हैं। जब इंसान पृथ्वी पर नहीं थे, जीवों की करोड़ों प्रजातियां प्राकृतिक तौर पर तब भी विलुप्त होती रही हैं और यह घटनाक्रम आज तक जारी है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।